हलो एवरीवन, वेलकम टू माई चैनल, शुबंदुदास ट्यूटोरियाल, आज में इंडियन जियोग्राफी के उपर, MCQ टाइप कोश्यन अन्सर डिसकस करूंगा, चलिए आज आते हैं में डिसकस्यन पर आप लोग गौर से देखिये, तो चलिए देख लेते हैं पहला मद्रपदेश, उरिशा, अरुनाचल प्रदेश, छत्रिशकर, से एंसर है ऑप्शन ए मद्रपदेश, नेक्स कोश्यन, इन विच सिटी इस दफोरेस्ट रिसार्च इंस्टिटूट अफ इंडिया लोकेटेट, न्यो दिली, हैत्रवाद, देरादून, सिम्ला, से एंसर है इंडिया थे लर्चेस इंटर्नाशनल बर्डर विच चांट्री, चाइन, नेपल, पाकिस्तन, बंगलादेश, से एंसर है ऑप्शन दी, बंगलादेश, दा मस्क्यू इट सेकिक मिनारत इस सिटूएट इन विच इंडिया इन से चानपूर, अहमेदाबाद, जयपूर, दि राइट एंसर इस अप्शन भी एंधाबाद, फूच इस दा साउध रें मोस्ट पॉइंट अपनेंसुलर इंडिया, मतलब जमीन का सर्बसेश पॉइंट कॉंट सा है, इंद्रा पॉइंट कर्नकुमारी, स्याचन ग्लासियर, कांचन जंगा, यह पर राइट एंसर है ऑप् विज प्सक्राफ सुट्रीज दुख ड्राजस्तान बिहर। राइट अन्सर लिब दूसरी रजस्तान। फिज नेर्बून इंडिय आपस्ट सी पृतन। ड्राइटन बूस्तान। ते आंसर असंडेर। इक्तवर वुतशन। और मुंत एखन एरीन कहले च्ताबश्या मबढपुष्यदेन। बाव्यवांबड़ी श्रिशन मेणिशन एन अवे स्क्रीज़्ा क मेण स्साइ्ट मेंूंध। originate over which one of the following Arabian Sea, Baltic Sea, Mediterranean Sea, Caspian Sea Western Disturbance मतलब पस्चिमी जहन्जा और O originate होता है Mediterranean Sea से चो सही एंसर option C, Mediterranean Sea In which one of the following states in a Nagaparvath pick located? Nagaparvath located in Jammu and Kashmir So option B is the right answer Indravati is a tributary of which river? Ganga, Krishna, Mahanandhi, Gadabari Gadabari is the right answer Which one of the following Indian rivers forms an estuary? Gadabari, Tapi, Kaberi, Mahanandhi तो मैं बता दू, जो river Delta create करता है वो सब river estuary create नहीं कर सकता तो यहाँ पर Gadabari, Kabiri, Mahanandhi, Delta create करता है तो right answer is option B, Tapi अगला question Which one of the following is not correctly matched? NH2, Delhi to Kolkata हाँ यह सही है NH2, Delhi से Kolkata जाते है NH4, Chennai तू ठाने यह भी सही है NH3, Agra to Mumbai यह भी सही है NH9, Delhi to Mumbai यह गलात है NH8 जो है वो दिली से मुंबाय जाता है तो NH9 is the right answer Which of the following is the highest peak of Satpura range? गुरुशिखर, धूबकर, पंचमारी, महेंद्रोगिरी तो मैं बता दू, धूबकर is the right answer और गुरुशिखर जो है यह अरावर्ली रेंज का हाइस्ट पीक है और पंचमारी, मध्रपदेश का एक रेल स्टेशन है और महेंद्रोगिरी, इस्टर्ण घाट का हाइस्ट पीक है तो next question Which of the following rivers does not flow into the Arabian Sea? So, कौनसा river Arabian Sea पर नहीं गीता है? Right answer is option A, Tungabhadra Sandalwood industry is developed in अंध्रापदेश, तामिलनारू, कर्णाटका, केराला Right answer is Karnataka Black soil is most suitable for the cultivation of paddy, मेज, कटन, oil seeds Right answer is oil, sorry, कटन Option C is the right answer और एक MCQ यह से आता है रेगूर कौन से मित्ती को बोला जाता है यहाँ पर answer होगा Black soil Next question Major producer of groundnut in India is Bihar, Gujarat, Andhra Pradesh, Madhra Pradesh Gujarat, Option B is the right answer Pre-monsoon को भी कहा जाता है और Western disturbance तो मैं पहले बता चुका हूँ South West monsoon जो है उससे इंडिया में 90% बारिश होता है तो यहाँ पर right answer होगा Option B North East monsoon Next question Earthquake waves are recorded in seismograph, barograph, hydrograph, hydrograph, hygrometer It's a right answer seismograph The highest Himalayan mountain peak in India is Everest Nanda Devi, Kanchanjanga, K2 Everest जो है, Everest पर बोत ओ नेपाल पर है ओ वाल का हाइस पीक है Nanda Devi जो है, ओ उत्तराखन में है लेकिनो हाइस पीक नहीं है Kanchanjanga जो है, ओ हाइस पीक है Himalayan range का और K2 काराकुरम range का है So option C is the right answer The Girnar hills are situated in which of the following states Girnar जो hill है, ओ गिर नैशनल पार्क में है और ओ गुच्राट पर है वो एकलोती जगा है इंडिया में जहाँ पर लायन पावा जाता है ठीक है, तो option C, गुच्राट is the right answer Next page पर जाने से पहले आप सभी लोग से एक request है आपने अभी तक मेरे चैलेंग को सब्सकाइब नहीं किया है तो जरूर सब्सकाइब कर दीजिए और सबसे पहले notification पाने को लिए बेर आइकन को ओल कर दीजिए ठीक है Next question Das is a state between the Tamil Nadu state and the Mannars district of the northern province of the Eastland nation of Sri Lanka आपर राइणसरे, option B, Pock street Das river is also known by the name Sorrow of Bengal Bengal का दुख किस नदिकव कहा जाता है आपर राइणसरे, option C, Damodar What is the oldest oil field in India? डिखबोई इन असाम, option A is a right answer और Bombay हाई जो है, वो सबसे बड़ा oil field है, ठीक है? Next question What is the largest mango forest not only in India but in the world? यापर राइणसरे, option C, Sundarban Andhi are common in Punjab and Haryana The same are called Dash in East Bengal Bengal को, Bengal में उसको क्या कहा जाता है? Kalwaisa की is the right answer Dash is the longest lake in India Sambar, Bhempnatkayal, Ular, Chilka यापर एंसरे, option B, Bhempnatkayal Next question The Gangas originates from the Dash Glossier in Uttarakhand Siya Chen, Nubra, Yomana tree, Gangot tree यापर राइणसरे, option C, option D, Gangot tree Dash flows from Tibet to India Siltuch, Brahmaputra, Indus, all of these यापर जो तीनो नोदी option में दिया जया है Siltuch, Brahmaputra, Indus, यापर तीनो नोदी तिबबस से इंडिया आते तो all of these, option D is the right answer Dash point is the name given for the southern most tip of India Karna Kumadi, Lakshaya, Indira, Ravindra यापर एंसर होगा Indira point ठीके, जमीन का जो point है ओ लास point है, Karna Kumadi लेकिन इंडिया का जो आंदाबा निकोबा दिप्पुंच पर इंडिया point है ओ है southern most tip of India ठीके, तो option C, Indira is the right answer Dash is the term used in India for a tract of land lying between two confluent rivers सत्भिक, Convergence, दोआप, दिम्टर यापर राइंसर है option C, दोआप दोनो रिवर की बीच की हिस्सो को क्या कहा जाता है दोआप कहा जाता है, ठीके The historical Malwa region includes parts of Nasiq, parts of MP and Rajasthan parts of MP, MP मतलब Madhra Pradesh, parts of Maharashtra यापर राइंसर है option B, parts of Madhra Pradesh and Rajasthan The Dash River has its source in India, Amarkandak Hill Amarkandak Hill जे कौन सी नधी उत्पिती होई है यापर राइंसर है option C, नर्मदा Next question, Satish Dhawan Space Center is located in Madhra Pradesh, Andhra Pradesh, Himachal Pradesh, none of these Andhra Pradesh is the right answer, option B Which among the following is National Water Animal of India, Gangetic Dolphin, option D is the right answer How many Indian states share their boundaries with Nepal, right answer है option C, 5 जो पांच स्टेट से उसका नाम है उत्रपदेश, उत्तराखंट, बिहार, वेस्ट बेंगाल और सिकीम, ठीक है Next question, Talakashya University, Takhasila University was located between which two rivers मतलब, Takhasila University जो है, कौन सी दोनो रिवर की बीच में है, Indus and Jilam, Dalam and Ravi, Bs and Indus, Saltooch and Indus Option A, Indus and Jilam Which is the highest peak in Andaman and Nicobar Island, Mount Koya, Mount Diavolo, Saddle Peak, Mount Thular, option C, Saddle Peak is the right answer Which of the following nearby country of India is not a landlocked country, Myanmar, Nepal, Bhutan, Afghanistan, Nepal, Bhutan, Afghanistan, landlocked country, Myanmar is the right answer Which is the longest dam in India, Teri Dam, Hirakut Dam, DVC, Damodar Valley Corporation, Bhakranangal Dam, Hirakut Dam is the right answer Option B What is the name of Brahmaputu in Bangladesh, Jamuna, Padma, Meghna, none of these Right answer is Option A, Jamuna Which state has the lowest schedule tribes ST in India as per 2011 census, UP, Uttarapadish, Madhya Pradesh, Goa, Himachal Pradesh Option C, Goa is the right answer Which state of India has the longest schedule cost ST population as per 2011 census, West Bengal, Uttarapadish, Punjab, Bihar Uttarapadish, Option B is the right answer Indian Standard Meridian Longitude, जिसको कहा जाता है Passes through how many states, 8, 6, 4 or 5 Option D, 5 states Or 5 states A, Madhya Pradesh, Uttarapadish, Chhatrisgarh, Orisha and Andhra Pradesh Next question Which state does not share border with Jharkhand West Bengal, Orisha, Madhya Pradesh, Chhatrisgarh Option C, Madhya Pradesh is the right answer Which state has the longest area under Westland Gujarat, Uttarakhand, Madhya Pradesh, Rajasthan Option D is the right answer Which crop has the largest percent of irrigated area in India With rice, cotton, jute Rice, Option B is the right answer How many land area of India is under forest cover यहापर right answer है Option C, 24.39% तो A50 question थे, Part 1 में मैं बहुत जल्दी इसका Part 2 लेकर आने वाला हूँ तो आप लोग चैनल को जरू सब्सक्राइब कर रखिए तो मैं जब भी कोई वीडियो अप्रोट करूँगा आप लोगों को पास सबसे पहले नोटिफिकेशन चला जाएगा आज की सभी question को PDF के ग्रूप में पाने के लिए डिस्किप्शन बॉक्स पर जो लिंक है वह आपर क्लिक करना मत भूलिएगा और एक request आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो लाइक करना मत भूलिएगा ओके फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में धैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो बाई बाई